साथियों, आज इस पवित्र धर्ती पर आकर मैं धन्यता का अनुभाव कर रहा हूँ ये मेरा स्वभाग्य है कि मैं आज देश को करतारपूर साथ करिडोर समर्पित कर रहा हूँ जैसी अनुभूती आप सभी को कार सेवा के समय होती है अभी इस पल मुझे भी वही भाव अनुभाव होता है मैं आप सभी को पुरे देश को दुनिया भर में बसे सिख भाईयों बहनों को बहुत बहुत बढ़ाई देता आज शिरोमने बुर्दवाना प्रबंदे कमिटी उन्होंने मुझे कोमी सेवा पुरसकार बे दिया ये पुरसकार ये सम्मान ये गौराओ हमारे महान संत परंपरा के तेट त्याग और तपस्या का प्रसाद है मैं इस पुरसकार को इस सम्मान को गुरु नान देवजी के चरणों मैं समर्पित करता हूँ आज इस पविश्टर भूमी से गुरु नान देवा साथ के चरणों मैं गुरु ग्रन साथ के सामने वैं मैं नम्रता पुरुवा ये प्रास्णा करता हूँ कि मेरे भीतर का स्यवा भाव दिनों दिन बढ़ता रहे और उनका अशिरवाद मुझ पर ऐसे ही बना रहे साथियों गुरु नान देव जी के पांचो पचास प्रकास उत्सव से पहले इंटिग्रेटेज चेक पोस्ट करतापुर साथ कोरेडो इसका आरंब होना हम सभी के लिए दोहरी खुशी लेकर के आया है कार्तिक पुर्णेमा का पर इस बार देव दिपावली और जगमग होकर के हमें आशिरवाद देगी भाई और बहनों इस कोरेडोर के बनने के बाद अब गुर्दवादा दर्वार साथ के दर्शन आसान हो लाएंगे मैं पंजाब सरकार का शिरोमणी गुर्दवाना प्रबंदक कमिशी का इस कोरेडोर को तैस समय में बनाने वाले हर स्रमिक साथी का बहुत बहुत आभार व्यक्ता करता हूँ मैं पाकिस्तान के प्रधान मंत्री स्रमान इमरान खान नियाजी का भी धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने करतारपूर कोरेडोर के विशेरे बारत की भावना को समझा, सम्मान दिया और उसी भावना के अनुरूप कारियर किया मैं पाकिस्तान के स्रमिक साथ्यों का भी आभार व्यक्ता करता हूँ जिन्होंने इतनी तेजी से अपनी तरफ के कोरेडोर को पूरा करने में मदद की साथ्यों गुरुनान देव जी सिर्फ सिक्पंत की बारत की ही धरोदर नहीं धरोर नहीं बलकि पूरी मानवता के लिए प्रेणा पुंज है गुरुनान देव एक गुरु होने के साथ साथ एक विचार है जीवन का आधार है हमारे संस्कार, हमारे संस्कृति, हमारे मुल्य, हमारे परवरिश, हमारे सोच, हमारे विचार, हमारे सरक, हमारे बोल, हमारे वाने यह साथ गुरुनान देव जी जैसी पुन्य आत्मा ओद्वारा ही गड़ी गई है जब गुरुनार देव यहां सुल्टान को लोभी से यात्रा पर निकले थे तो किसे पता था कि वो यूड बजलने वाले हैं उनकी वो उदाशिया वो यात्रा ने संपर्ग, संवाद और समनवाए इसे सामाजिक परिवर्तन की बहतरीन मिथार है अपनी आत्राओं का मकसद स्वयम गुरुनार देव जी ने बताया था बाबे आखिया नाश जी सचू चंद्रमा कुडू अंधारा कुडू अमावसी बर्तिया हव भाला चरिया सांसरा साथियो वो हमारे देश पर हमारे समाज पर अन्याय अधार्मा और अत्याचार की जो अमरवस्या च्छाई हुई थी उससे बहार निकालने के लिए निकल पड़े थे गुलामी के उस कथीन कारखन में भारत की चेतना को बचाने के लिए जगाएं रखने के लिए उन्होंने अपना जीवन समर्पिश कर दिया साथियो एक तरफ गुरुनारक देवजी ने सामाजिक दर्षन के जिरिये समाज को एकता भाईचारे और सवहाद का रास्ता दिखाया वही दूसरी तरफ उन्होंने समाज को एक ऐसी आर्थिक बवस्ता की बैंडी जो सच्चाई, इमानदारी और आत्म सम्मान पर ठीकी है उन्होंने सीख दी कि सच्चाई और इमानदारी से किये गए विकात से हमेशा तरफ की और समर्दी के रास्ते खुलते हैं उन्होंने सीख दी कि धन्तों आता जाता रहेगा पर सच्चे मुल्य हमेशा रहते हैं उन्होंने सीख दी है कि अगर हम अपने मुल्यों पर अडिज रहकर काम करते हैं तो समर्दी स्थाई होती है भाई और बेनों करतारपूर सिर्फ गुरुनानक देवजी की कर्म भूमे नहीं है करतारपूर के कर्में गुरुनानक देवजी का उस पसीने किया महेक मिली हुई है उसकी बायू में उनकी मारी घुली हुई है करतारपूर की धर्ती पर ही हम चलाकर उन्होंने अपने पहले नियम किरत करो किरत करो का उदारा प्रस्तूत किया इसी धर्ती पर उन्होंने नाम जपो की विधी बताई और यही पर अपनी मेरत से पैदा की गई फसल को मिल बाट कर खाने की रीत भी शुरू की वंड़ चको वंड़ चको का मुप्र दिया साथ लो इस पवित्र स्थली के लिए हम जितना भी कुछ कर पाएंगे उतना कम ही रहेगा ये कोरिडोर इंटिग्रेटिर चेक्पोस हर दिन हजारो सद्वालूओं की सेवा करेगा उन्हें गुर्द्वारा दर्बार साथ के करीब ले जाएगा कहते हैं शब्द हमेशा उर्जा बनकर बातावरं में विद्यमान रहते हैं करतारपूर से मिली गुरुवानी की उर्जा सिर्फ हमारे सिख भाई बैब है भाई बैनों कोई नहीं बलकि हर भारत बाती को अपना आशिरवाद देगी साथियों आप सभी बली बाती जानते हैं कि गुरु नानिक देल जी के दो बहुत ही करीबी अन्युवाई थे भाई लालो और भाई मरदाना इन होनारों को चुन कर नानक देव जी ने हमें संदेश दिया कि छोटे बड़े का कोई भेद नहीं होता और सब के साथ बराबर होते है उन्हाने सिखाया है कि बिना किसी भेद बाव के जब हम सभी मिलकर काम करते है तो प्रगती होना पक्का हो जाता है भाई और बहनों गुरु नानक जी का दर्शन केवल मालव जाती तक ही थिमित नहीं था करतारपुर में ही उन्होंने प्रकुर्टी के गुनों का गायन किया था उन्होंने कहा था पवणू गुरु पाणी पिता माता धर्टी महतू यानि हवा को गुरु मानो पाणी को पिता और धर्टी को माता के बराबर महत्वदो आज जब प्रकुर्टी के दोहन की बाते होती हैं परियावरन की बाते होती हैं प्रदूशन की बाते होती हैं तो गुरू की ये वानी ही हमारे आगे के मार्ग का आधार बनती है साथियों आप सोचिए हमारे गुरू कितने दिर्गत रष्टा थे कि जिस पंजाब में पंजाब पांच नदियां बैठी थी उनमें भरपुर पानी रहता था तब यानि पानी लबा लब भरा हुआ था तब गुरुदेव ने कहा था और उन्होंने पानी को लेकर चिंता जताई थी उन्होंने कहा था पहला पानी जियो है जीत हरिया सब को है यानि पानी को हमेशा प्रात्विक्ता देनी चाहिए क्योंकि पानी से ही सारी स्रस्थी को जीवन मिलता है सोचिए सेंकरों साल पहले ये द्रस्थी बविश्य पर ये नजर आज बने हम पानी को प्रात्विक्ता देना भूल गए प्रकूती परियावान के सती लापरवा हो गए लेकिन गुरू की वानी बार बार यही कह रही है कि वापस लोटो उन संसकारों को हमेशा याद रखो जो इस धरती ने हमें दिये है जो हमारे गुरूओं ने हमें दिये है साथियों बीटे पांच सालों से हमारा ये प्रयास रहा है कि भारत को हमारे समरत्र अतीत ने जो कुछ भी सोपा है उसको समरक्षित भी किया जाए और पूरी दुनिया तक पहुंचाया भी जाए बिते एक वर्ष से गुरू नानक देव के पांच सो पचांस में प्रकासोप्सव के समारों चल रहे वो इसी सोच का हिस्था है इसके तहट पूरी दुनिया में वारत के उच्चायोग और दुतावाज विशेष कायरकम कर रहे हैं सेमिनार आविजित कर रहे हैं गुरू नानक देव जी उनके समुर्ति में समारक्षिक्के और स्टेम्प भी जारी किये गए हैं साथियों बीते एक साल से देश और विदेश में किर्टन, कथा, प्रभाद्फेरी, लंगर जैसे आयोजनों के माजम से गुरू नानक देव की सिक्का प्रचार किया जा रहा है इससे पहले गुरू गोविन सीजी के तिन सो पचासवे प्रकासोत सब को भी इसी तड़ा भवेता के साथ पुरी दुनिया में मिना मनाया गया था पटना में हुए भग्वे कारकम में तो मुझे खुद जाने का सवभग्य भी मिला था उस विशेश अवसर पर तिन सो पचास उप्रचास रुपे का समारक सिक्का और डाग सिकड़ भी जारी किये थे गुरु गोईन सीजी की स्बुती और उनका संदेश अमर रहे इसके लिए गुजराच के जामिय अगर में साथ सो पचास बेड़ का आधूनिक अस्पताल भी उन्ही के नाम से बनाया गया है भाई और भेनों गुरु नाम जी के बताएं रास्ते से दुनिया की नई पीड़ी भी परिद हो इसके लिए गुरु बारी का अनुवार विश्व की अलग अलग भाशाओं में किया जा रहा है मैं यहाँ युनेस्को का भी आभार व्यक्त करना चाहूंगा जिसने केंडर सरकार के आगरों को स्विकार किया युनेस्को द्वाराभी गुरु नानक देवजी की रचनाओं को अलग अलग भाशाओं में अनुवास करने में मदद की जा रही है साथियों गुरु नानक देव और खाल्चा पंसे जुड़ी रिसर्ट को बढ़ावा मिले इसके लिए ब्रिटेन की एक युनिवर्सिटी में चैस की सापना की गई है ऐसा ही प्रयाद कनेडा में भी हो रहा है इसी तरह अम्रिट्षर में इंटर फेट युनिवर्सिटी की सापना करने का भी हैसला लिया गया है तरकि सदभाव और जुजितता के प्रती सम्मान को और सोचाहन मिले भाई और बैनों हमारे गुरुआं से जुड़े अहम स्थानों में कदम रखते ही उनके विरासत से साक्षात कार हो नई पीरी से उनका जुड़ाव आसानी से हो इसके लिए भी गंबीर कोशी से हो रही है यही सुल्तान पूर लोभी में आप इन कोशीज़ों को साक्षात अनुभव कर सकते हैं सुल्तान पूर लोभी को हेरिटेज चाउन बनाने का काम चल रहा है हेरिटेज कॉंप्लेट हो, म्यूजियम हो, अडिटोरियम हो ऐसे अन्यक काम, यहां या तो पूरे हो चुके हैं, या फिर जल्ब पूरे होने वाले हैं यहां के रेवे टेशन से लेकर, शहर के अन्य खेत्रों में, गुरु नानक देवजी की विरासर, हमें देखने को मिले, ये कोशिश भी की जा रही है गुरु नानक देवी जी से जुड़े, तमाम स्थानों के होकर गुजर्रे वाली, एक विशेश च्रिन भी, हफ्ते में पांच दिन चलाई जा रही हैं, ताकि इस रधालों को, आने जाने में परेशानी ना हो भाई और बेनों, केंद्र सरकार गएं, देश भर में सिथ, सीखों के अहम स्थानों के बीच, कनेक्टिविटी को ससक्त करने का भी प्रयास किया है स्रियकार सक, दम्लमा साहब, केजगर साहिब, पटना साहिब, और हुजूर साहब के बीच, रेल और हवाई कनेक्टिविजी पर बल दिया गया है अम्रस्थार और नांदेर के बीच, विशेश स्थाइट की भी, अपने शेवा सुरू हो चुकी है ऐसे ही, अम्रस्थार्स्थन के लिए जाने वाली, एर इंडिया की फ्राइट में, इक ओमकार के संदेश को भी, अंकित किया गया है साथियों, केंदर सरकार ने, केंदर सरकार ने, एक और महत्पपों फैस्वा लिया है जिसका अलाब, दुनिया भर में बसे, अनेक शिक परिवारों को हुआ है कई साहों से, कुछ लोगों को भारत में आने पर, जो दिक्कत थी, अब उन दिक्कतों को दूर कर दिया गया है इस कदम से, अब अनेक परिवार, वीजा के लिए, OCI कार्ड के लिए, अपलाई कर सकेंगे वो यहाँ भारत में, अपने रिष्टेदारों से, आसानी से मिल सकेंगे और यहाँ, गुरुओं के स्थानों में जाकर, अर्दास भी कर पाएंगे बाई और बैनों, केंद्र सरकार के, दो और फैसलों से भी, सिख समुदाय को सीधा लाब गुआ है आर्टिकल 370, आर्टिकल 370 के हटने से, अब जम्मू, कश्बीर और लजाक में भी, सिख परिवारों को, वही अधिकार मिल पाएंगे जो बाकी हिंदुस्तान में उन्हें मिलते हैं, अभी तक, वहाँ हजारों ऐसे परिवार थे, जो अनेग अधिकारों से वंचित थे इसी प्रकार, सिटीजन्स एमेंडमेंट बिल, उसमें संसोधन का भी बहुत बड़ा लाब, हमारे सिख भाई बेनों को भी मिलेगा उन्हें भारत की दागरिकता मिलने में आसानी होगी, साथियों भारत की एकता, भारत की रक्षा सुरक्षा को लेकर, गुरु नानक देवजी से लेकर, गुरु गोविन सीदी तक, हर गुरु साहम ने, निरंतर प्रयाश हिये, अनेक बलिदान दिये हैं, इसी परंपरा को, आजादी की लडाई, और आजाद भारत की रक्षा में, सीद साथियों ने पूरी शक्ति से निभाया है, देश के लिए बलिदान देने वाले साथियों के समरपड़ को, सम्मान देने के लिए भी, अनेक तारसक कदम केंदर सरकार ने उठाये हैं, इसी साह, जलिया वाला ब आजुनित बनाया जा रहा है, सरकार द्वारा सिख युवाओं के स्कूल, स्केल और स्वरोजगार पर भी विशे ज्यान दिया जा रहा है, बीते पांच वर्थ में करिब 27 लाख सिश्टूडेंस को अलग-अलग स्कॉर्शिप दी गई हैं, भाईयों और बैनों, हमारी अगलत कालखन में, अपने अपने हिसाब से, चुनोतियों से निपटने के रास्ते सुजाए हैं, उनके रास्ते जितने तब सार्थक थे, उतने ही आज भी एहम है, राश्टिय एक्ता, और राश्टिय तेतना के प्रति, हर सन, हर गुरु का अगरा रहा है, अंदव स्वाथ हो, समाज की कूर्टिया हो, जाती बेर हो, इसके विरुट, हमारे इन संतों ने, गुरु ने, मजबुती से आवाज बुलंद की है, साथियों, गुरु नानक भी कहां करते थे, विच दुनिया से भी कमाईए, तो दरगी बेसन पाईए, समसार में सेवा का मार्ग अपनाने से ही मोक्ष मिलता है, जीवन सभल होता है, आईए, इस अहम और पवित्र पढ़ाव पर, हम संकल पलें कि गुरु नानक भी के बचनों को अपने जीवन का हिस्ता बनाएंगे, हम समाज के भी तक सजभाव पैदा करने के लिए हड़ कोशिस करेंगे, हम भारत का अहित सोचने वाली ताकतों से सावधान रहेंगे, सतर्क रहेंगे, नसे जैसी समाज को खोख़़ा करने वाली आदतों से हम दूर रहेंगे, अपनी आने वाली पीडियों को दूर रखेंगे, परियावरण के साथ तानमेल पिठाते हुए विकास के पत को ससक्त करेंगे, गुरु नानक जी की यही प्रेणा मानवता के ही के लिए, विश्व की शांती के लिए, आज भी है, नानक नाम चड़दी कला, नानक नाम चड़दी कला, तेरे भाने सर्वत दाभला, साथियों, एक बार फिर, आप सभी को, पुरे देश को, संपुण विश्व में भरे, सिक्ताथियों को, गुरु नानक जी जी के, पांसो पचास से प्रकासोत से उपर, और करतारपूर साथ कोरिडोर की, बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, गुरु गन साथ के, सामने खड़े हो करके, इस पवित्र कारिये में हिस्टा बनने का आउसर मिला, मैं अपने आपको धन्य मानते हुए, मैं आप सबको प्रणाम करते हुए, सतनाम स्री वाहे गुरू, सतनाम स्री वाहे गुरू, सतनाम स्री वाहे गुरू.